नाग पंचमी के दिन सर्प दोषों से मुक्ति व सर्प शक्ति कैसे पा सकते हैं, आज हम इसके वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम एक चीज़ जान लेते हैं कि सर्प शक्ति होती क्या है। सर्प शक्ति वह होती है कि किसी चीज़ को देख लेना और होने वाली चीज़ को पूर्व ही देख लेना। इसे Naag Shakti के अंदर भी रखा जाता है, क्योंकि Naag Shakti tantra जो आता है उसमें जो विधान होता है उसके द्वारा विशेष नाग पंचमी पे या शिवरात्रि पे या सावन सोमवारों पे इस तरह की सिद्धियाँ करी जाती है, पर विशेषकर नाग पंचमी पे उसका ज़्यादा प्रभाव माना जाता है। जब साधक को सर्पदोष या आम व्यक्ति को सर्पदोष लगता है तो वह यह साधना के द्वारा भी उन चीज़ों से मुक्ति पा सकता है। तो चलिए हम जान लेते हैं। सबसे पहले आप तांबे का एक सर्प ले लीजिए। उस तांबे के सर्प को दूध, दही और जल से स्नान करा के पवित्र कर लीजिए। फिर उस पर फूल अक्षत सब चढ़ा के पूजा कीजिए, धूप बत्ती दिखाइए। इसके बाद गुरु चित्र की पूजा कीजिए, धुनी और धूप दिखाइए। अब जब ये हो जाए तो एक मंत्र है, इसे जपना शुरू कीजिएगा। यह मंत्र एक दिन में कम से कम आपको ग्यारह हजार की संख्या में जाप करना है। अगर आप ग्यारह हजार की संख्या में जाप कर लेते हैं तो आपको नाग सिद्धि और सर्प दोष से मुक्ति हो जाएगी। इस सिद्धि को आप जागृत करिए, तांबे के आगे ही करिएगा। जब ये चीज़ हो जाए तो तांबे के सर्प को उठा के एक जगह रख दीजिएगा, उन्हें हटाइएगा मत, सामान जो भी रखा है वो रखे रहने दीजिएगा। इस तरह से आप नाग दोष और या कहे Naag Shakti को सिद्ध कर सकते हैं। जब आपको सर्प दोष या नाग दोष जो होता है उससे मुक्ति मिल जाती है, साधक सिद्धि शक्तियों को अर्जित कर लेता है। यह विशेष दिनों की विशेष साधना होती है, पर इसके लिए आपको हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी आप कोई साधना करते हैं तो हर साधना का पहला एक विधान होता है, आपको गुरु धारण करना अनिवार्य होता है। आप अगर गुरु धारण कर रहे हैं तो ये सोच के चलिए कि गुरु ही आपकी साधना सिद्ध कराएंगे, क्योंकि गुरु मंत्र के प्रभाव से ही वो चीज़ सिद्ध होती है। shivom.